अपनी गल्तियों की माफी मांगकर विराड फिर से जाने वाला है सई के साथ ऐसे में पाकी क्या करेगी जी हाँ दोस्तों सेयल का आने वाला ट्राक बहुत ही जादा इंटरेस्टिंग होने वाला है आप देख रहें फिल्म बीट और मैं हूँ आपके साथ शिल्पी वैसेयल गुमे किसी के प्यार में आगे आपको देखने को मिलेगा कि किस तरह से विराड जो है सई का हाथ थामने वाला है हाला कि सीरल का नया प्रोमो जो है वो सामने आ चुका है जिसमें आप साफ तरीके से देख सकते हैं कि किस तरह से विराट को एक बहुत ही खूपसूरत सपना आया है जिसमें आप देख सकते हैं कि किस तरह सही जो है दोनों बच्चों को साथ में लेकर भाग रही है एक तरफ विनायक है तो दूसरी तरफ सभी है अब इन्हें के पीछे पीछे विराट भी भाग रहा है विराट को लग रहा है कि ये पाकी है लेकिन जैसे ही विराट सही के करीब जाता है तो उसे पता चल जाता है ये पाकी नहीं बलकि उसकी सही है यानि कि उसका पहला प्या छहांगे थी एक बार को तो यह लगा था कि किसा स़च में सैराट एक तो नहीं होगे लेकिन आपको बता देखा कि किस तरह से विराट जो सपने में से अच्वानक उठता है और जैसी उठता है वो सई का नाम लेकर हसने लगता है उसके चेहली के समायल अब यहीं चीजें जो है पहाँ पर खड़ी हुई पाँखी नोटिस कर रही है अब पाँखी क्या करेगी वो सच में किसी विलन से कम नहीं लग रहा है भई आप देखेंगे ये इस तरह से विराःः जो है अब रोता हुआ भी नजर आने वाला है आज के एपिसोड के अगर बात करें तो आज के एपिसोड में विराट जो है फूट फूट का रोएगा क्योंकि उसने सही से बत्तमीजी से बात की थी लेकिन विराट अपनी गलती को एकसेप्ट करेगा ऐसा पहली बार होने वाला है आप देखेंगे गाड़ी की बाहर विराट रोएगा और कहेगा मुझे पता है सही वो तुम्हारा ही बेटा है मुझे वो तुम्हें ही देना चाहिए था लेकिन मैं क्या करता अगर मैं वहां कुछ भी करता तो पाकी जान ले लेती अपनी त्योंकि पाकी के हाथ में बंदूग थी ये बात सिर्फ और सिर्फ विराट जानता है और विराट को पता है अगर पाकी की सचाई वो सक्के सामने खोल देता तो फिर जो है बहुत बड़ी मुसीबत आ जाती लेकिन अब जहाँ विराट को अपनी गलती का हसास हो रहा है और जहाँ सीरल का नया प्रोमों सामने आया है तो फैंस को अभवानी उमीद जो है फिर से जागने लगी है कि क्या फिर से सही विराट एक हो जाएंगे बहल ये तो आगे ही पता चलेगा लेकिन आपको बता दे जिस तरह से विनायक की घर में एंट्री हो चुकी है बवानी बहुत खुश है बवानी ने तो विनायक को गले से लगा लिया है और ऐसा लग रहा है कि बवानी तो विनायक को अपनी आँखों से एक पल के लिए भी दूर नहीं होने दिना चाहती लेट के लिए जल्दी से हमारे चानल को सब्सक्राइब करने अगर आप यह वीडियो हमारा फेस्बूक पेज पर देख रहे हैं तो जल्दी से से भी फॉलोग कर लें